आज मैं बना रही हूँ बेसन चूरमा लड्डू। गणेश चतुर्थी आ रही है और पूरे साल मुझे इस दिन का इंतज़ार रहता है कि कब गणेश चतुर्थी आएगी। तो बहुत ही सुपर मॉइस्ट लड्डू बनते हैं, तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर बारीक वाला बेसन लिया है जो कि है दो कप, और उसमें मैं डाल रही हूँ मोटी वाली सूजी वन थर्ड कप। आप बारीक वाली सूजी भी यहाँ पर आराम से यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसमें मैं डाल रही हूँ गाय का देसी घी, ये है थ्री टेबल स्पून घी जो है मैंने यहाँ पर गाय का यूज़ किया। आप कोई भी घी यूज़ कर सकते हो, बस ऑयल यूज़ मत करना इस पूरी recipe में, नहीं तो पूरे लड्डू का जो है टेस्ट ख़राब हो जाएगा। घी को बहुत अच्छे से मैंने इसके अंदर मिक्स कर लिया है और जब आप इस तरह मिक्स करते हो तो देखिए आप जब इस तरह बाइंड करोगे तो बहुत अच्छे से बाइंड हो रहा है, मतलब जो घी हमने इसके अंदर डाला है वो एकदम परफेक्ट है। आज इसका डो जो है मैं दूध से लगा रही हूँ। अगर आपको लड्डू को लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर करना है, मतलब पंद्रह से बीस दिन के लिए, तो फिर आप पानी से लगा लेना डो। लेकिन मेरे घर पर ये लड्डू मुश्किल से पाँच दिन चलेंगे, इसलिए मैं इसे दूध से लगा रही हूँ। और दूध को हल्का सा गर्म कर लिया था क्योंकि दूध जो है फ्रिज में रखा हुआ था, बहुत ज़्यादा गर्म दूध यूज़ नहीं करना है। और दूध से जब हम डो लगाते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसका जो डो रहेगा वो हार्ड रहेगा ताकि फ्राइंग करते समय ज़्यादा टाइम नहीं लगे और ये जल्दी से कुक हो जाए अंदर तक। डो को बहुत अच्छे से नीड कर लेना है और डो को हम साइड में रख देंगे दस मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से रेस्ट कर ले और बहुत ही आसानी से ये डो जो है लगकर रेडी हो जाता है। अब दस मिनट बाद मैं इसे फ्राई करने वाली हूँ घी में, इसलिए साइड में हम क्या करेंगे, घी ले लेंगे एक कढ़ाई में और उसे जो है गर्म होने के लिए रख देंगे। तब तक हम क्या करेंगे, इसके मूठिए बनाकर रेडी कर लेंगे। डो ने काफ़ी अच्छे से रेस्ट कर लिया है और जो मूठिए बनाने वाली प्रोसेस है ये देखिए इस तरह से, वो मुझे काफ़ी सेटिस्फाइंग लगती है, अच्छा लगता है। अपने फिंगर के जो प्रिंट्स होते हैं इसके अंदर छप जाते हैं और ये बहुत अच्छा लगता है बनाना। तो आप भी देखिए इस तरह से बनाएं। अब आपको अगर यहाँ पर है कि मुझे फ्राई नहीं करना है, इतना सारा घी यूज़ नहीं करना है, तो आप इस तरह से देखिए ये मूठिए बना ले और उसे जो बाटी का कुकर होता है, राजस्थान में तो हर घर में आपको बाटी का कुकर मिल जाएगा, उसमें आप जिस तरह बाटी सेकते हैं उस तरह सेक लेना। इस तरह सारे मैंने यहाँ पर मूठिए बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब यहाँ पर जो घी है वो मीडियम हॉट होना चाहिए, गैस का फ्लेम एकदम स्लो रखेंगे ताकि ये बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहे और अंदर तक कुक हो जाए। अब जैसे मैंने डो का टुकड़ा डाला तो उसे टाइम लग रहा है ऊपर आने में और हल्के हल्के से साइड से बबल्स आ रहे हैं। मैंने घी यहाँ पर कम ही यूज़ किया है because जो यूज़ किया हुआ मतलब जो फ्राई किया हुआ घी रहता है उसमें से एक हल्की सी स्मेल आ जाती है, तो वो रोटियों पे यूज़ नहीं कर सकते हैं और उसे कच्चा नहीं खा सकते जैसे हम कच्चा घी खाते हैं। तो इसलिए मैंने कम घी लिया और उसे मैं जो है इस तरह से चार या पाँच मुठियाँ डालकर एक साथ में फ्राई करूँगी।
और जब एक साइड से हल्का सा कलर चेंज हो जाता है तो इसे आपको टर्न करके मुठियों को सेक लेना है। और यहाँ पर ये बहुत ही अच्छे से जो है ना मतलब सिक जाते हैं। और बस पेशेंस रखना, क्योंकि घी में फ्राई कर रहे हो तो एकदम स्लो गैस पे इसे फ्राई करना होता है। एक बैच को फ्राई करने में आराम से पंद्रह से सत्रह मिनट लग सकते हैं और थोड़ा सा यहाँ पर आपको पेशेंस रखना पड़ता है। लेकिन अगर आपको नहीं फ्राई करना है तो मैंने बताया है आपको बाटी के कुकर में आप जो है उसे कुक कर सकते हो, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैंने गेहूं के आटे के चूरमे के लड्डू बनाए थे तो उसे मैंने बाटी के कुकर में सेक कर बनाए थे। तो यहाँ पर ये देखिए सबको मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया और ये हल्के से अभी गर्म है, तो इसे मैं जल्दी से तोड़कर एक प्लेट में रख देती हूँ ताकि ये जल्दी से ठंडे हो जाएंगे और हम इसे जो है पीस पाएंगे। वैसे देखिए ऑथेंटिक तरीका जो चूरमे का लड्डू होता है ना बनाने का, वो यही होता है कि आपको इसे घी में फ्राई कर कर बनाया जाता है। हाँ, लेकिन काफ़ी लोगों जैसे अभी डाइट पे है या जिनको इतना घी यूज़ नहीं करना है वो आराम से जो प्रोसेस मैंने बताई थी वो फॉलो कर सकते हैं। इसे मैंने साइड में ठंडा होने दिया। अब यहाँ पर ले लिया एक मीडियम साइज़ का मिक्सर जार और उसमें हम थोड़ा सा ये डाल देंगे और इसे देखिए पीस कर रेडी कर लेंगे। ये बहुत ही दानेदार हो जाता है पीसते टाइम पे और इसे छानने की ज़रूरत नहीं है। आ, कोई पीस अगर बड़ा रह जाता है तो वो आप वापस दूसरे बैच में जब पीस रहे हो वो डाल सकते हो, लेकिन इसे छानने की ज़रूरत नहीं है। अब मैंने दूसरी कढ़ाई ली, उसमें सेम घी ले लिया जिस घी में मैंने फ्राई किया था और ये वन फोर्थ कप घी है। और स्लो टू मीडियम फ्लेम पर ये जो पीसा हुआ चूरमा है इसे हमें हल्का सा सेक लेना है। सेकना ऑप्शनल है, लेकिन मेरे घर में ये प्रोसेस करते हैं कि इस तरह सेकते हैं ताकि हल्की सी भी गुंजाइश नहीं रहे, कोई कसर नहीं रह जाए कच्चेपन की, और कोई ये नहीं बोल दे कि थोड़ा सा जो लड्डू है कच्चा लग रहा है, मतलब खाने में टेस्ट वियर्ड लग रहा है। तो इस तरह हम लोग ज़रूर करते हैं। आप चाहो तो स्किप कर सकते हो क्योंकि हमने इसे बहुत ही अच्छे से फ्राई किया था, तो वहाँ पे आप कच्चे रहने की तो कोई गुंजाइश रहती नहीं है, लेकिन फिर भी मन में कोई डाउट नहीं रहे इसलिए हम सेक लेते हैं सात से आठ मिनट के लिए। अब हम बनाएंगे चाशनी, तो जिसके लिए मैंने वही कढ़ाई यूज़ की है जिसमें मैंने फ्राई किया था। तो हाफ़ कप मैंने पानी ले लिया, उसमें हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप शुगर। इतनी शुगर इनफ है, इससे लड्डू आराम से मीठे हो जाएंगे। और Saffron के कुछ threads डाल रही हूँ ताकि लड्डू का कलर काफ़ी अच्छा आएगा। आप चाहे तो यहाँ पे ऑरेंज फूड कलर या फिर येलो फूड कलर यूज़ कर सकते हो अच्छे कलर के लिए, बट मैंने यहाँ पे Saffron के threads ले लिए हैं। गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम रखा है, लगातार चला लेंगे। अब देखिए चाशनी के अंदर अच्छा सा उबाल आ गया है। हमें यहाँ पर एक तार की चाशनी बनानी है। अब एक तार की चाशनी बनाने के लिए थोड़ा सा सिरप को मैंने प्लेट में रखा और हल्का सा उसे ठंडा होने दिया। और उसके बाद देखिए एक तार बन रहा है, पतला सा तार है, मोटा तार नहीं बनाना है और तार बनने के बाद टूट भी रहा है, बस ऐसी ही चाशनी हमें चाहिए।
अगर मोटा तार की चाशनी बना ली, मतलब एक ही तार है लेकिन मोटा है, तो भी लड्डू जो है थोड़े से ड्राई बनेंगे, कड़क नहीं बनेंगे लेकिन सूखे सूखे ज़रूर लगेंगे जब वो ठंडे हो जाएंगे। अब मैंने चाशनी को चूरमे के अंदर डाला, उसके बाद वन टीस्पून Elaichi powder डाल दिया और अब हम इसको अच्छे से ना मिक्स कर लेंगे। और अभी ये चाशनी डालने के बाद ना काफ़ी गर्म है तो और अभी काफ़ी गीला भी है, तो इस स्टेज पे आप लड्डू नहीं बना सकते हो। तो अच्छे से मिक्स जैसे ही हो जाएगा ना तो ये चूरमा सब सिरप को सोख लेगा। अब यहाँ पर देखिए मैं इसे हाथ लगा पा रही हूँ, ये अभी भी बहुत गर्म है, लेकिन जब मिक्सचर गर्म होता है मैं तभी ही लड्डू बनाना स्टार्ट कर देती हूँ, क्योंकि एट this stage ना लड्डू बहुत ही आसानी से बंध जाते हैं और अच्छा सा शेप आ जाता है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। मिक्सर को पूरा ठंडा नहीं करना है, नहीं तो लड्डू बांधने में दिक्कत आएगी। अगर आप अच्छे से हाथ लगा पा रहे हो, आपको लग रहा है कि गर्म है, लेकिन थोड़ा सहन कर लेना और लड्डू बांध लेना, तो इतने शाइनी शानदार से लड्डू बनकर रेडी हो जाएंगे। तो चलिए गणपति बप्पा के लिए मैंने भोग भी लगा दिया है और सेम तरीके से बाकी के लड्डू बनाकर रेडी करेंगे। इस प्लेट में जितने लड्डू आपको दिख रहे हैं उससे चार लड्डू और साइड में पड़े हैं। इस ट्रे में इतने ही लड्डू आए तो आप काउंट कर सकते हो कि इतनी क्वांटिटी में कितने लड्डू बन जाते हैं। तो चलिए एक लड्डू तोड़ के भी देख लेते हैं। सुपर सॉफ्ट मॉइस्ट लड्डू बनते हैं। बस चाशनी बनाते समय ध्यान रखना कि चाशनी ज़्यादा मोटे तार की नहीं होनी चाहिए और एक तार की चाशनी इनफ है। recipe अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब। राधे राधे।